हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं सब मेरा ना मेरी थिक और आप देख रहे हैं मदवेक लैशर सुफ्रेंट इस वीडियो में मैं टॉपिक क्लियर करने वाला हूं के पोसर मेरे फ्रेंट्स और आप सबने भी ये प्रॉब्लम जो है जेली होगी कि यार मार जो अकाउंट है बैन हुआ है 14 दिन के लिए 90 दिन के लिए जितने में दिन के लिए हुआ और उसके बाद भी वह नहीं चल पा रहा उसे एक दो दिन जादा भी होगे लेकिन वह अकाउंट नहीं ओपन हो रहा तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप उसको कैसी जो है ठीक कर सकते हैं और फ्रेंड आपको मैं बता दूँ यार के आम में से कुछ सोच रहे होंगे कि यह आमने तो सीरीज जो है पर शुरू की थी तो उस पर मैंने वीडियो क्यों नहीं बनाई तो फ्रेंड सीरीज से जादा इंपोर्टेंट यह वाला कोशन था क्योंकि बहुत सरे मेरे फ्रें पारा तो इसलिए मैंने वीडियो बनाई ताकि मैं आपके यह वले जो डाउट से वो क्लियर कर पाऊ और आई होप के इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ तो मदद मिली जाएगी और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज यह लाइक कर देना वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आई होप कि आप पर रीपले पूरा नहीं देखना चाहेंगे तो चलिए हम इसको बैक कर लेते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको किसी तरह से सूपर से कॉन्टेक्ट करना है और वो कैस करना है वो मैं आपको बताता हूँ तो इस चीज में सबसे ज़दा लोगों को जो है प्रॉब्लम आती है कि हम में कॉंटक्ट कैसे करें सोपरसल से तो सब से पहले तो मैं आपको बोलूँगा अगर आपको अपने प्लेयर टैग अपने जो नाम रखा है वो तो चलो आपको पता ही होगा आपको प्लेयर टैग बता होना चाहिए अपना नाम जो उसमें रखावा गैम में वो पता होना चाहिए बिल्कुल सही नाम उसके बाद आपको कौन से क्लाइन में हैं वो पता होना चाहिए क्लाइन का टैग अगर आप दे सकते हैं तो बहुत ही अच्छा और उसके बाद आपका एक्सपिरियंस लेवल कितना था और आपने जब गैम अपने बैन हुई थी तब आपका जो ट्रॉफिस कितनी थी लग बग आप हिसाब लग लगाना कैसे है उनको तो फ्रेंट आप जब आपका अकाउंट बैन होगा तो आप ड्रेक्ट इस गैम को नहीं खोल पाएंगे जैसे मैं आपको बताता हूं आप जैसे माल लीजी सी उसी को खोलेंगे तो आपको वहाँ पर क्या आएगा कि आपको आएगा कि आगे यूर अ है बेंड तो इसकी वज़े से आप गैम उपन नहीं कर पाएंगी तो इसके वज़े से आप कंटक्ट नहीं कर पाएंगे तो आपको करना क्या है क्लियर कर देना है और उसके बाद गैम को open करना तो वो स्टार्टिंग से open हो जाएगी और उसके बाद आपको क्या करना है वो मैन इंपॉर्टेंट जो पॉइंट हवो है उसके बाद आपको connect करने के लिए बोलेगा कि अगर आपको पहला account है तो आप उसे connect करें और आपको उस account से connect नहीं करना है जो account आपका बैन हो चुका है आपको उस account से connect करना है जो account आपका बैन नहीं हुआ है या कोई और account है नया है पुराना है कोई बात नहीं आप कोई भी अकाउंट खोल सकते हैं यहां पर तो आप जब उस अकाउंट से कुनेक्ट हो जाएंगे तो आपको सिंप्ली सेटिंग्स में जाना है help and support में जाना है और यहां पर आप देख सकते हैं stay safe and जो भी है या इसमें जरूरी नहीं कि आप क्या करें आपको कंटक्ट के लिए बस नीचे आप देख सकते हैं was this helpful आपको नो पर क्लिक करके contact aspect कर देना है dear super supercell मैंने पहले ही लिखा वा है इसके बाद आपको लिखना क्या है मैं आपको बता देता हूं आगे मैं आपका clan tag आपका player tag देना है उसके बाद आपको नीचे लिखना है कि मेरा काउंट 14 दिनों के लिए बैन हुआ था माले ते 14 दिन का था तो 14 दिनों के लिए बैन हुआ था लेकिन 14 दिन निकल चुके अभी मेरा काउंट जो है बीवी बैन है वो खुल नहीं रहा तो मैं आप अच्छे पोलाइटली आपको यह message लिखना है और उनको जिनको सेंट कर देना है आप यहांपर देखरें उपर सेंट बले बटन में दबा कर आपको सेंट कर देना है और फिर होगा क्या कि वो एक दिन में या दो दिन तो नहीं लेते वैसे एक ही दिन में हो जाएगा एक द स्क्राइब चैनल को जरूर कर देना अच्छे कंटेंट्स देखने के लिए और एम करते हैं यार इस वीडियो में 20 लाइक्स आ जाएं 20 ज्यादा तो नहीं है मेरे लिए बहुत हैं लेकिन तो आई होप के 20 लाइक्स आ जाएंगी और भी क्लैश अफ क्लैन के उपर अगर आप कि सीरीज तो नहीं चोड़ सकते वो तो चलेगी दिद पूरे दिद दस दिन तो हमें रेगुलर वीडियो बनानी हैं सीरीज पर और शाम को उस पर मैं वीडियो बना दूंगा तो रिप्लेज वगारा भी आपको दिखाया करूंगा जैसे आप देख सकते हैं कल मेरे पास 5000 चलेंट अब क्लिक सर्था आध मेरे पास 10,000 हो चुका है तो इस वीडियो में मैं रिप्ले नहीं बता सकता वीडियो लंबी हो जाएगी तो चले फ्रेंस आज कले बसी इतना ही तो आज कले नहीं शाम को वीडियो अपलोड होगी अभी के लिए बसीत नहीं तो शाम को शाम को आपसे मुलाकात होगी थैंक्यू फ्रेंस बाई बाई